Dear student and parents, NEET का नोटिफिकेशन आ चुका है, NEET 24 का नोटिफिकेशन आ चुका है और आपको सब पता होगा कि ये एग्जाम 5 मई को कंडक्ट होने वाला है। रिजल्ट भी डिक्लेयर होने का डेट NEET ने दे दिया है, NEET का NEET ने, और वह 13 जून है। फॉर्म का भी डेट आ चुका है तुम्हारे पास, 9 फेब से लेकर 9 मार्च तक फॉर्म भरने का डेट है, 5 बजे तक। पेमेंट का भी टाइमिंग मेंशन कर चुका है। इन सब के रिगार्डिंग फॉर्म कैसे भरना है, एग्जाम कैसे होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या है, फॉर्म के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट होगा, तो इन सब चीजों पे एक कंप्लीट तुझको मतलब आइडिया कि कैसे कैसे करना है, ताकि एक भी मेरी गलती हमको एग्जाम से आउट ना कर दे। क्योंकि इसमें एक बार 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 मेंशन कर रहा है, पूरा ब्राउचर आप पढ़ोगे तो जो एग्जाम NTA का साइट है exam dot N T A dot A C dot in पर, कि आप करेक्शन विंडो नहीं खुलेगा। हाँ, करेक्शन विंडो खुल सकता है, माइनर मिस्टेक के लिए खुल सकता है, लेकिन मेजर मिस्टेक के लिए करेक्शन विंडो नहीं खुलेगा। तो जैसे मानो तूने कहीं फॉर्म ही गलत अपलोड कर दिया, किसी डॉक्यूमेंट को गलत अपलोड कर दिया, टेंथ की जगह ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट डाल दिया, सिग्नेचर ही उल्टा कर दिया, ठीक है, तो इन सब चीजों में आप उलझ जाओगे। इसीलिए आपसे भी एक बार रिक्वेस्ट करूंगा ना कि एक बार सारी इंफॉर्मेशन को आप ध्यान से सुनिए, उसके बाद आप प्लान कीजिए कि कैसे कैसे हमको फॉर्म डालना है, कैसे कैसे आगे बढ़ना है, इस मतलब पूरा प्रोसीजर को। उसके बाद आप निश्चिंत रहोगे, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं होगा। सीधे अब इसके बाद एग्जाम में लगना है, 3 माह टाइम है तेरे पास, और बाकी तो फोड़ फाड़ के आना ही है। और जल्दी ही आपको क्रैश कोर्स का भी इंफॉर्मेशन मिलने वाला है, क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है बहुत जल्दी, विद इन वीक। तो देखिए, पहली बात मैं बता दूं कि NEET ने एक चीज मेंशन किया है कि no correction facility will be given at the at any stage after registration. आपने registration कर दिया, registration में कुछ गड़बड़ कर दिया, उसके बाद मतलब देखो registration का सारा चीज, registration में जितना डिटेल भरना है, एप्लीकेशन में जितना डिटेल भरना है, उसमें कहीं बीच में एरर नहीं करना है। सबमिट करने के बाद दिक्कत होगा, फिर सबमिट के बाद विंडो करेक्शन विंडो का इंतजार करना पड़ेगा, और करेक्शन विंडो में कौन सा विंडो खुलेगा ये भी दिक्कत होगी बाद में। इसीलिए कोई भी चीज भरने के पहले, फॉर्म भरने के पहले सब चीज को ढंग से देखिए। इसलिए एक बात लिख रहा है कि extremely careful before the filling the application form, check again, मतलब फॉर्म सबमिट करने के पहले कोई भी छोटा मॉडिफिकेशन कर सकते हो, फॉर्म सबमिट होने के बाद नहीं होगा। आपको क्या करना है ना, दो तीन बातें मैं बताऊंगा ना। सबसे पहले जब registration आप करने जाओगे ना, सबसे पहले registration, registration के पहले डॉक्यूमेंटेशन क्या चाहिए ये भी मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन सबसे पहले registration के बारे में मैं एक चीज इंडिकेट कर दूंगा ना कि registration करते समय मोबाइल नंबर और मेल, जो वही मोबाइल वही मेल दीजिए जो अभी एक्टिव और बाद में भी एक्टिव रहेगा, वैसा मेल और मोबाइल नहीं देना है जो बाद में बंद हो जाए, तुम्हारा नंबर बंद हो जाए, तुम्हारा मेल का पासवर्ड नहीं है तो उसको, क्योंकि NEET फर्दर जितना भी इंफॉर्मेशन होगा, फर्दर कम्युनिकेशन तुमसे NEET उसी मेल और उसी नंबर से करेगा, चाहे तुम्हारा काउंसलिंग से लेकर एडमिशन तक का प्रोसेस हो, उसी मेल के थ्रू होगा। तो ज्यादा दिक्कत हो तो पेरेंट्स का नंबर दो, उसके थ्रू आगे बढ़ो, एकदम बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। एग्जाम तुम्हारे पास ये तो मैंने बताया, पाँच मई, नौ फरवरी से नौ मार्च तक तुमको फॉर्म फॉर्म फिलअप करने का डेट है। नौ तारीख को तुम्हारा लास्ट डेट ग्यारह पचास तक तुम पेमेंट कर सकते हो। कितना कितना देर का पेपर होता है सबको पता है कि ढाई घंटे का पेपर होता था, तीन सॉरी तीन घंटे बीस मिनट का पेपर होता था और ये ढाई नहीं सॉरी दो से लेकर और पाँच बीस तक पेपर का टाइम होता था। पहले पाँच था, अब वो जो सेक्शन बटा ना, उसके बाद ए अलग अलग थोड़ा टाइमिंग बीस मिनट तुम्हारे पास एक्स्ट्रा टाइमिंग मिलता है। सारा इन्फॉर्म इसी साइट को जाके ओपन करना है और इसी साइट पर जाके आप एग्ज़ाम का फॉर्म फिलअप करना है। सेकेंड चीज़, इस एग्ज़ाम के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी? देख लो पहले, एक मिनट मेरी बातें ध्यान से सुनना और आपको पता चल जाएगा ना कि आपको कैसे कैसे फॉर्म फिलअप करना है, क्या करना है। सबसे पहले फॉर्म डालने के पहले आप इन सब चीज़ों का अरेंजमेंट कर लो। देखो पोस्ट कार्ड साइज़ फ़ोटो चाहिए, उसमें केबी मैंने मेंशन किया ना, यदि फॉर्म अपने से भरते हो तो केबी मेंशन करना पड़ता है कि इस केबी में ही साइज़ आके फिट करके हमको डालना पड़ेगा। तो पोस्ट कार्ड साइज़ फ़ोटो फ़ोटो भी चाहिए और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चाहिए। फ़ोटो में एक बात ध्यान रखना है कि ब्लैक एंड व्हाइट भी चलेगा और कलर्ड फ़ोटो भी चलेगा, लेकिन कलर्ड फ़ोटो व्हाइट बैकग्राउंड में होना चाहिए, पहली बात क्लियर होना चाहिए। सेकंड ये बताऊँगा, जो भी पासपोर्ट साइज़ और पोस्ट कार्ड साइज़ आप फ़ोटो बनाओगे ना तो प्लीज़ ज़्यादा बनाना, क्योंकि उसी टाइप के फ़ोटो आपको बाद में भविष्य में निकालना पड़ सकता है जब जब आपका काउंसलिंग होगा या एडमिशन के समय होगा। आपके पास फिंगर का और थंबल थंब का दोनों का इंप्रेशन चाहिए लेफ़्ट और राइट हैंड का। तो ये सब चीज़ों को, ये सब चीज़ों को बारीकी से चलना है, उसको भी एक पेज पे करने के बाद उसको अपलोड करना होता है। आपका सिग्नेचर होना चाहिए, आपका प्रॉपर सिग्नेचर वही होना चाहिए जो आप करते हो। ऐसा नहीं कि यहाँ सिग्नेचर कोई और किया और काउंसलिंग के समय सिग्नेचर कोई और कर रहे हो, फंस जाओगे, उलझ जाओगे। तो इस सिग्नेचर को भी ध्यान रखना है। टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों अपलोड करना है। टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों अपलोड करना है। अगली बात मैं बताऊँगा, एक वैलिड आईडी प्रूफ चाहिए। वैलिड आईडी प्रूफ में आप कुछ भी ले सकते हो, जैसे आपका पास आधार हो, आपका डीएल हो, आपके पास राशन कार्ड हो, इस तरह की जितनी फैसिलिटी होती है ना गवर्नमेंट से ऑथराइज होता है, उस आईडी कार्ड को आपको चाहिए जो स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से ऑथराइज हो। पैन भी चल रहा है, पैन भी एक्सेप्टेबल है। अगला बात बताएँगे कि यदि आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, कैटेगरी चाहे आपकी कोई भी हो, कैटेगरी कोई भी हो, उसका सर्टिफिकेट आप बनवा लो, ठीक है। मतलब कहने के सेंस है कि जनरल जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन ईडब्ल्यूएस से जैसे ही शुरू हो गया आगे तक बढ़ोगे, सारी कैटेगरी की कैटेगरी का सर्टिफिकेट चाहिए तुझको। पीडब्ल्यूडी का भी सर्टिफिकेट होता है, आप बनवा लो, ठीक है। अप्लाई करोगे वो आ जाता है, बन जाता है, बनवा के रखना भी जरूरी है। उसके बाद आपके पास एनआरआई वाला भी सर्टिफिकेट हो, यदि कोई एनआरआई से बिलोंग करते हो तो। उसके बाद मैं बोलूँगा ना कि हाँ, एयर फोर्स वाले, नेवी वाले भी एक सर्टिफिकेट बनता है, अपने घर में कोई हो तो उनसे ही बात करना, वो भी सर्टिफिकेट बाद में बहुत काम करता है। अपना प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सही देना, ये सब लिख के सब लेके जाना अपने फॉर्म भरते समय। अगली बात मैं बताऊँगा ना कि फॉर्म में पहले रजिस्ट्रेशन का स्टेप है। रजिस्ट्रेशन के स्टेप के बाद, रजिस्ट्रेशन में सारा काम करने के बाद रजिस्ट्रेशन में तीन बातें बिल्कुल ध्यान रखना है। पहली बात, रजिस्ट्रेशन में जितना इंफॉर्मेशन था मैंने डाला, रजिस्ट्रेशन में डालने के बाद आपको ये एक पासवर्ड होगा, पासवर्ड के साथ आपके पास security question, password, security question और एप्लीकेशन नंबर, ये तीन को आपको रखना है, क्योंकि अगला विंडो उसी के बाद खुलेगा। तो आपने पासवर्ड क्या बनाया था, उस पासवर्ड पासवर्ड क्या था, उस पासवर्ड के बाद मतलब जो भी आपने सेटअप किया था, एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, सिक्योरिटी क्वेश्चन क्या होगा, उसको हमेशा ध्यान रखना है, उसको लिख के रख लेना है। ये सब चीज एप्लीकेशन फॉर्म में जितना डॉक्यूमेंटेशन मैंने बताया, डॉक्यूमेंट तैयार रखोगे, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे, रजिस्ट्रेशन आप एप्लीकेशन अलग अलग भी कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, कुछ भी परेशानी नहीं होगी। उसके बाद ये दोनों काम करने के बाद आपको फी, फी मोड में जाना है। तो हाँ, इस एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय एक बात इंडिकेट करूंगा ना कि जो फॉर्म जहां सबमिट करना वहीं करना, जहां टेंथ का सर्टिफिकेट होगा वहां टेंथ का सर्टिफिकेट डालना, जहां ट्वेल्व डालना वहां ट्वेल्व डालना। ऐसा नहीं कोई सर्टिफिकेट कहीं भी तूने डाल दिया, ये गलती नहीं करना है। अगली बात इंडिकेट करूंगा ना कि तुम्हारा मोड ऑफ पेमेंट जो करना है ना, एग्जाम में मोड ऑफ पेमेंट जो है ना, net banking, credit, debit card, UPI कहीं से भी कर सकते हो, जो जो आपके पास सुटेबल ऑप्शन हो वो जीएसटी के साथ तुम्हारा पेमेंट ले लेगा। उसके बाद तुम्हारा कंफर्मेशन पेज जो जनरेट होगा ना, उस पेज का प्रिंट आउट करके कंफर्मेशन पेज आपको निकाल लेना है और उसको अपने पास अच्छे से रखना है। ये आगे आगे फर्दर के लिए बहुत काम देने वाला है। अगली बात मैं बताऊंगा ना कि अब अब क्या है ना कि इस एग्जाम के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो आपको पता है, ठीक है, कि इसमें दो चीज भरना होता है। पहले एज का जो क्राइटेरिया है उसके बारे में डिस्कशन कर दूं ना, जिनका डेट ऑफ बर्थ इकतीस बारह दो हजार सात के पहले हो, मतलब इकतीस बारह दो हजार सात को इंक्लूड करके चलना है, वही इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो सकते हैं, उसके बाद वाले इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है। पहला क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया हम बोल सकते हैं एज के बारे में कि ये बात NTA ने मेंशन किया है कि जो जिसने एग्जाम भरा उस बंदे का एज, उस बंदे का एज इकतीस दिसंबर ऑफ दिस ईयर, समझना यहां से, या एडमिशन के समय सत्रह साल कंप्लीट होना चाहिए, सत्रह साल कंप्लीट होना चाहिए। इस बात को एकदम ध्यान रखना है, उसी के अकॉर्डिंग आप फॉर्म फिलअप करना है। अब मैं बताऊंगा ना कि ये एग्जाम जो होने वाला है ना, इस एग्जाम में जो भी पेपर का पैटर्न है, पैटर्न वही है जो पिछले साल का पैटर्न था। फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी का सेक्शन होगा, section A, section B. Section A में पैंतीस क्वेश्चन, सेक्शन बी में पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह में दस करना है तुझको। टाइम तुम्हारे पास तीन घंटा बीस मिनट, इसको लेके चलना है। वही तुम्हारे पास सेक्शन बी में पांच क्वेश्चन आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है करने को, इसको ध्यान रख के चलना है, उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़ना है। उसके बाद अब जो भी फॉर्म फिलअप करो, फॉर्म डालो, उस सबको देखो, सबको चेक करो। हाँ, एक चीज कोड का जो झंझट होता है ना, उस कोड के बारे में समझा देता हूं कि कोड के बारे में एक बात ध्यान रखना है ना, जितने अपीयरिंग स्टूडेंट हो सब आप कोड ए डालोगे। जब कोड ए डालोगे ना तो आपके पास वो इंफॉर्मेशन मिल जाएगा ना कि कोड ए में कौन कौन सा डॉक्यूमेंटेशन चाहिए। और जितने पास आउट हो ना सब कोड बी डालना, जितने पास आउट हो सब कोड बी डालना। तो कहने का सेंस क्या है ना कि जो एक बार NEET में अपीयर हो चुके हैं या पिछले साल पास आउट हो वो कोड बी डालना, और बाकी जो इस साल हो ना वो कोड डी डालना, अपीयरिंग वाले को कोड डी डालना है। बाकी इसमें कोड और सारा भी है कि code C, code D, diploma वप्लोमा क्या है, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ, फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ बायोटेक भी है, बायो बायोटेक दोनों एलिजिबल होते हैं। मैथ एक्स्ट्रा होने से कोई दिक्कत नहीं है, उसमें भी कोई कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे कहने का सेंस है कि नहीं, आपको डॉक्यूमेंटेशन करते समय इस चीज़ों को बिल्कुल ध्यान रखना है कि क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। और वो अपीयरिंग वाले को होता है कि एडमिट कार्ड अपलोड करो, ऐसे करो, वो सब इन्फॉर्मेशन तो उसको मिल जाता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रख के हम लोग को फॉर्म फिलअप करना है। और फॉर्म में स्टेप वाइज क्या क्या बातें भरनी होगी इसका भी मैं एक छोटा सा वीडियो बताऊंगा और उसमें सारा बातें डिस्कस करूंगा। तो एक बार पहले आप डॉक्यूमेंटेशन का सारा काम कीजिए और डॉक्यूमेंट सब अपना अरेंज कीजिए, उसके बाद रजिस्ट्रेशन कीजिए, आसानी से स्टेप वाइज आगे बढ़िए और प्रिपरेशन अपना अच्छे से करते रहिए। मिलेंगे फिर अगले लेक्चर में, तब तक अच्छे से लगे रहो। All the best.